हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं महंगाई के खिलाफ महिला कॉंग्रस का विरोध प्रदर्शन देश में पेट्रोल डीजल और गैस के दामों में लगातार हो रही बढ़ातरी तथा बढ़ती मांगो के विरोध में बाटबें महिला कॉंग्रस ने उद्वार को गैस सिलेंडर को उल्टा रख कर लकड़ी के च महिला कॉंग्रस के आवहान पर प्रदेश भर में महिला कॉंग्रस ने पेट्रोल डीजल वर गैस के दाम आसमान छूते जा रहे दामों के विरोध में प्रदर्शन किया कॉंग्रस का कहना है कि मोधी सरकार महंगाई कम करने के नाम पर सत्ता में आई लेकिन सत्ता में आने क ये बात महंगाई और नियंत्रत होती जा रही है बार्टमेर महिला जिला अत्यक्ष मुली चौधरी के नेत्रुत्त में धर्ना दिया गया और धरने पर ग्यास की खाली टंकी लाकर उल्टी रखी गई धर्नास तरपर कॉंग्रेस महिला जिला अध्यक्ष मूली चौधरी और कारेकरताओं ने लकडी के चूलहे पर आटा लगाकर रोटियां बनाई मूली चौधरी ने बताया कि UPA सरकार में जहाँ सिलेंडर के भाव 400 रुपे के आसपास थे वहीं अब 850 रुपे तक पहुँच गए हैं तेल की कीमतों में वुरुदी होने से महिला लगातार बढ़ती जारी है धर्नाप सरपर आटा लगाकर लकडी के चूलहे पर रोटी बनाती कॉंग्रेस जिला अध्यक्ष और कारेकरता बाडमर विधायक मेवाराम जेन ने कहा कि महंगाई की विरोज में महिला कॉंग्रेस वारा धर्नाप दिया गया है मोधी सरकार ने वादे किये थे कि सत्ता में आने के बाद महंगाई कम कर देंगे लेकिन मोदी सरकार के आने के बाद लगाताँ तेल और गैस के भाव बढ़ रहे हैं इस महेंगाई से जनता परिशान है धरना देने के दोरान नगर परिशत सभापती दीपक माली, पारशत किशोर शर्मा, पूर्व महीना जिला अदेक्ष संतोष चौधरी, प्रवक्ता मुकेश जेन, पारशत महाभीर जेन सहित कॉंग्रेस कारेकरता मौजूद थे जागरुक टिवी के सम्मा परिपस से बात करते हुए, मौली चौधरी जिला अदेक्ष महीना कॉंगरेस बार्ड मेर इरोनी ये कहा जागरुक टिवी के बार्ड में से ठाकरा में इगवाल की रिपोर्ट कि अ कर द की हा, प्रडम से ए जागरुकर वहालुक्या के तू. झाल झाल